Biryani यानी कि सबकी फेवरेट। ऐसे ही मज़ेदार hyderabadi mutton dum biryani की रेसिपी आज बनाएँगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम खिले खिले चावल बने हैं और खाने में ये तो बहुत ही लाजवाब है। हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Zeenat in the kitchen में आप सबका बहुत बहुत वेलकम है। तो चलिए बनाते हैं hyderabadi mutton dum biryani. ऐसी मज़ेदार biryani बनाने के लिए वीडियो को बिना स्किप किए पूरा ज़रूर देखिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ भी इसे ज़रूर शेयर कीजिए। तो चलिए बनाते हैं। तो इसके लिए मैंने आधा किलो मटन अच्छे से साफ़ करके ये देखिए इन टुकड़ों में कट करके रख लिया है। अब biryani बनाने के लिए थोड़े बड़े साइज़ के ही टुकड़े मटन के लीजिए। इसमें डालते हैं दही डेढ़ सौ ग्राम जितनी। तो दही ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब इसमें डालते हैं आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच जो हम रेगुलर लाल मिर्च यूज़ करते हैं उसे डाल लेते हैं। ये biryani थोड़ी सी चटपटी तीखी ही अच्छी लगती है। एक चम्मच नमक डालेंगे, एक चम्मच भर के धनिया पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर डालते हैं और एक से डेढ़ चम्मच भर के biryani मसाला पाउडर डालेंगे। और ये biryani मसाला पाउडर मैंने घर पर बनाया है। इस biryani मसाला पाउडर की रेसिपी भी मैंने अपलोड की हुई है, आप ज़रूर देखें, ये बहुत ही ज़बरदस्त बनता है। और एक चम्मच शाहजीरा और तीन हरी मिर्चियों को मैंने बारीक कट करके डाला है। डेढ़ चम्मच डालते हैं अदरक और लहसुन का पेस्ट, एक बड़ी इलायची, तीन से चार छोटी इलायची और एक दालचीनी का टुकड़ा, एक मुट्ठी भर के कटा हुआ हरा धनिया और एक मुट्ठी भर के पुदीना और तली हुई प्याज डालते हैं एक मुट्ठी भर। तो तीन बड़े साइज़ के प्याज को मैंने तल के रखा था। दो बड़े चम्मच तेल डालते हैं और ये वही तेल है जिसमें मैंने प्याज को फ्राई किया था। तो अच्छे से अब इन सारी चीज़ों को मटन के साथ मिक्स करते हैं। और भी biryani के रेसिपीज़ मैंने चैनल पर अपलोड की हुई है, उन्हें भी आप एक बार ज़रूर देख लें। तो इस तरह अच्छी तरह मसालों को मटन के साथ मसलते हुए मिक्स करेंगे और इसे मैरिनेट होने के लिए रख देते हैं दो से चार घंटों के लिए। अगर आपके पास वक्त कम है तो फिर आधे घंटे के लिए तो ज़रूर रख लीजिएगा। अगर आप इसे ओवरनाइट के लिए रखकर दूसरे दिन बनाएँगे तब भी ये बहुत ही बढ़िया बनेगी। तो चलिए अब प्रेशर कुकर में मटन को पका लेते हैं, क्योंकि मटन पकने में थोड़ा सा वक्त लगता है। तो तो मैरिनेट के लिए मैंने चार घंटे के लिए रखा था। तो इसे प्रेशर कुकर में मैंने डाल लिया है। इसमें थोड़ा सा पानी भी डालेंगे, एक कप जितना, और एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे चम्मच से और फिर ढक्कन लगाकर इसे चार से पाँच सीटी आने देते हैं।
तो चलिए अब चावलों को भिगो लेते हैं। तो यहाँ मैंने 600 ग्राम जितने चावल लिए हैं। तो आधा किलो मटन और 600 ग्राम मैंने चावल लिए हैं। ये ट्रिपल एक्सेल basmati rice है। अब चावलों को जो है दो पानी से अच्छी तरह धो लेंगे और दूसरा पानी डालकर हम इसे कम से कम 30 से 40 मिनट के लिए भिगोने के लिए रख देते हैं। कम से कम आधे घंटे के लिए तो चावलों को ज़रूर भिगोइएगा, इससे जो है चावल लंबे और अच्छे खिले खिले बनेंगे। खास मेहमानों के लिए, दावतों के लिए या फिर रमज़ान ईद पर भी इसे ज़रूर बनाइएगा। चावल भीग चुके हैं, ये देखिए अब इन्हें उबाल लेते हैं। मैंने पानी गर्म कर लिया है एक पतीले में और इसमें एक बड़ी इलायची, पाँच से छः लौंग, तीन तेज पत्ते और एक दालचीनी का टुकड़ा डाला है मैंने और चार छोटी इलायची को भी कूट कर डाला है। तो फ्रेंड्स, इसमें मैं धनिया या फिर पुदीना नहीं डाल रही हूँ, आप डालना चाहते हैं तो डाल लीजिएगा। तो अब इसमें एक बड़ा चम्मच भर के तेल भी डालेंगे, इससे जो है चावल सॉफ्ट बनेंगे। दो चम्मच भर के नमक डालते हैं। आधा नींबू का रस निचोड़ते हैं इसमें। नींबू डालने से चावल आपस में चिपकेंगे नहीं, एकदम खिले खिले बनेंगे। तो देखिए पानी भी अच्छी तरह गर्म हो चुका है। अब चावलों को जो है अच्छी तरह निथार कर इसमें डालेंगे। अब 80 परसेंट पकने तक ही चावलों को पकाएँगे इसमें और बाकी का 20 परसेंट जो है मटन के साथ इसे पकने देंगे। एक बार चम्मच से अच्छी तरह मिक्स करेंगे चावलों को। छः सात मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पकाने के बाद ये देखिए चावल इस तरह 80 परसेंट तक पक जाएँगे। बस इस स्टेज पे हमें गैस को बंद कर लेना है और चावलों में जो हमने ये खड़े मसाले डाले हैं इन्हें निकाल कर ठंडा होने के लिए रख देते हैं। कुकर के पाँच विसल आ चुके हैं। देखिए एक बार चेक कर लेते हैं मटन गला है या नहीं। अगर नहीं गला हो तो दो सीटी और प्रेशर कुकर के आप लीजिएगा। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया ग्रेवी बनकर तैयार है biryani के लिए। अब हम क्या करेंगे, एक कटोरी में जो है इसमें से थोड़ा सा इसकी ग्रेवी निकाल कर अलग से रख लेंगे, जो हम चावलों के ऊपर से बाद में दम करने के समय डालेंगे। तो ये देखिए थोड़ी सी एक कटोरी जितना ग्रेवी मैं निकाल रही हूँ। तो यहाँ देखिए चावल भी अच्छी तरह बॉईल हो चुके हैं। अब ऊपर से जो हमने खड़े मसाले डाले थे उन्हें निकाल लेते हैं। चलिए अब biryani को जो है दम पर रख लेते हैं। तो यहाँ मैंने एक चौड़ा वाला पतीला लिया है, देखिए इस तरह, और मटन को सारा इसमें डाल लेते हैं और फैला लेते हैं चम्मच से।
अब इसके ऊपर से बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और कुछ पत्ते पुदीने के और फिर डालते हैं चावल। तो चावल की लेयर को अच्छी तरह फैला लीजिएगा इस पर और फिर ऊपर से डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया और कुछ पुदीने के पत्ते भी। तो पुदीने के पत्ते जो थोड़े से ज़्यादा ही डालिएगा। अब जो हमने ग्रेवी को निकाल कर रखा था उसे भी डाल लेते हैं ऊपर से। और इसके बाद डालते हैं फूड कलर। आपको जो कलर डालना है आप इसमें डाल लीजिएगा। मैंने यहाँ पर येलो फूड कलर और ऑरेंज फूड कलर इस्तेमाल किया है। ये देखिए दोनों ऐसे ही आप भी इस पर डाल लीजिए। अब डालते हैं ढेर सारी तली हुई प्याज। ये तली हुई प्याज biryani में बहुत ही टेस्टी लगती है, तो आप जितनी मर्जी चाहे इस पर डाल लीजिएगा। अब ऊपर से जो है घी डालेंगे। ये देखिए चार से पाँच बड़े चम्मच मैं घी डाल रही हूँ। आप चाहे तो तली हुई प्याज का जो तेल है बचा हुआ उससे भी डाल सकते हैं, या फिर आप बटर भी डाल सकते हैं इसमें। घी या बटर को डालने से जो है biryani में बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा, इसलिए मैं घी डाल रही हूँ। तो अच्छे फ्लेवर के लिए आप भी घी को ज़रूर डालिएगा। तो ये देखिए छोटे चम्मच से मैं थोड़ा सा इसमें चावलों में गैप कर रही हूँ ताकि जो है भाप अच्छी तरह ऊपर के चावलों की लेयर तक भी आ सके। और ऐसा करने से biryani जल्दी ही दम हो जाती है और चावल भी अच्छे नरम होते हैं। और देखिए पतीले के चारों किनारों पर मैंने आटा भी लगा लिया है। इससे जो है स्टीम बाहर बिल्कुल भी नहीं जाएगी और biryani जो है बहुत अच्छी तरीके से दम होगी। अब biryani को दम पर रखने का प्रोसेस हो चुका है। ये देखिए गैस पर एक तवा रखेंगे और तवे के ऊपर इस पतीले को रखेंगे और हाई फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए इसे पकने देते हैं और उसके बाद गैस की फ्लेम स्लो करके कम से कम 20 से 25 मिनट के लिए दम होने के लिए रख दें। तो स्लो फ्लेम पर रखे हुए 25 मिनट बाद मैंने देखिए ढक्कन निकाला है और ये कितनी ज़बरदस्त biryani बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं चावल कितने खिले खिले बने हैं। तो मैंने बताए हुए मेजरमेंट के साथ इसी तरीके से अगर आप भी biryani बनाएंगे तो एकदम परफेक्ट hyderabadi biryani बनकर तैयार होगी। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये biryani की recipe पसंद आई होगी। तो आप भी इस रमज़ान ईद पर ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए फिर ऐसे ही मज़ेदार और नई recipe के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.